हेलो दोस्तों, ऑनलाइन फार्म में आपका स्वागत है। R P C A U L D C J A C Rajendra Prasad central agriculture university lower divisional clerk और जूनियर अकाउंट क्लर्क का जो है वैकेंसी का जो है शॉर्ट लिस्ट जारी कर दिया गया है दोस्तों, और उसका मॉक टेस्ट लगातार चल रहा है। आज मॉक टेस्ट का तीसरा दिन है। ठीक है दोस्तों, आज हिंदी का और जनरल नॉलेज का कुल सत्तर क्वेश्चन लेकर आए हैं दोस्तों, और सत्तर में ज़्यादा आप लोगों का हिंदी का होगा क्योंकि ये आपके सिलेबस में सौ नंबर का हिंदी है और बीस नंबर शायद जनरल नॉलेज है, तो इस तरह कुल मिलाकर आपका ज़्यादा हिंदी का वेट है और जनरल नॉलेज का कम वेट है। ठीक है दोस्तों, ऊपर आप लोग गूगल पे या फ़ोन पे नंबर देख रहे हैं, यदि आप डोनेशन देना चाहते हैं कुछ तो इन नंबरों पर आप कुछ डोनेट कर सकते हैं, अपनी मर्जी से, कोई दबाव नहीं है। ठीक है दोस्तों, क्योंकि आपका चैनल ऑनलाइन फार्म बहुत छोटा चैनल है, अभी इस पर यूट्यूब की तरफ से कोई रेवेन्यू नहीं प्राप्त होता है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा। इसी तरह की पल पल की अपडेट के लिए R P C A U से संबंधित और मॉक टेस्ट से संबंधित लगातार मॉक टेस्ट चल रहा है, आप लोग मॉक टेस्ट ज़्यादा से ज़्यादा ज्वाइन कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करके पहुंचाइए। ठीक है दोस्तों, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये आपके स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन है कि निर्देश दिया हुआ है पहले एक से तीन क्वेश्चन तक निम्नलिखित प्रश्नों के दिए गए वाक्यों में लाल भाग में कुछ न कुछ त्रुटि है, उनके शुद्ध रूप को नीचे के विकल्प से ज्ञात कीजिए। ठीक है दोस्तों, चलिए ये देखिए पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है माली, इसके बाद लाल में दिया हुआ है दोस्तों कि तुरंत पके और मीठे फल वृक्षों से तोड़ लेता है। ऑप्शन पहला है आपका जल्द ही पके और मीठे फल, आधे पके और आधे अनपके, पके और मीठे फल, कोई सुधार की आवश्यकता नहीं है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा पके और मीठे फल, यानी जो त्रुटि है इसमें है पके और मीठे फल। ठीक है दोस्तों, चलिए दूसरा क्वेश्चन है आपका। दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों, समाज एवं देश के बहुमुखी विकास के लिए तन मन धन से प्रयत्न करना होगा। इसमें रेड में दिया हुआ है केवल मात्र सरकारी कागजी योजनाओं से कोई लाभ नहीं होगा। देखिए इसमें पहला ऑप्शन है आपका केवल सिर्फ कागजी योजनाओं, दूसरा है सिर्फ मात्र कागजी योजनाओं, तीसरा है मात्र कागजी योजनाओं, चौथा है कोई सुधार की आवश्यकता नहीं है। तो दूसरे का आंसर हो जाएगा मात्र कागजी योजनाओं। ठीक है दोस्तों, चलिए तीन नंबर क्वेश्चन है, बढ़ती महंगाई के कारण देसी घी खरीदने की सार्थकता लोगों में नहीं रह गई है। ये जो है रेड कलर में दिया हुआ है देसी घी खरीदने की सार्थकता। ऑप्शन है देसी घी खरीदने खरीद सकने की इच्छा, दूसरा ऑप्शन है देसी घी खरीद करने की सामर्थ्यता, तीसरा है देसी सामान खरीद सकने, चौथा है कोई सुधार की आवश्यकता नहीं है। तो तीसरे का आंसर हो जाएगा देसी घी खरीद सकने की सामर्थ्यता, इसका सही आंसर ये हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए चौथा देखते हैं दोस्तों। चौथा क्वेश्चन देखिएगा, अष्टछाप के सर्वश्रेष्ठ भक्त कवि के रूप में का नाम लिया जाता है? कुंभन दास, सूरदास, कृष्णदास, परमानंद दास। इसका सही आंसर हो जाएगा सूरदास। सूरदास को जो है अष्टछाप के सर्वश्रेष्ठ कवि के रूप में जाना जाता है। चलिए पांचवा क्वेश्चन है, डॉट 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 बुरी बला है। ऑप्शन ए लड़ाई, बी अज्ञानता, सी लालच, डी मूर्खता। तो इसका सही आंसर हो जाएगा लालच बुरी बला है, यानी आप डॉट डॉट में लालच भरेंगे तो सही आंसर हो जाएगा लालच बुरी बला है। छह नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, अगर अभाव ना हो तो डॉट डॉट कौन पूछे? ऑप्शन ए है मोल, बी है बात, सी है विचार, डी है भाव। इसमें क्या भरा जाएगा दोस्तों? इसमें भरा जाएगा भाव। अगर अभाव ना हो तो भाव कौन पूछे। ठीक है दोस्तों, दोस्तों वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा इसलिए आप लोग अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि सत्तर क्वेश्चन है और सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। ठीक है दोस्तों, तो आप लोग वीडियो में लगातार बने रहिएगा क्योंकि आगे तक बहुत लंबा ये जो है वीडियो बन जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए सात नंबर क्वेश्चन देखिए, वह जिधर डॉट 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 जीवन लहरा उठा, वह जिसका जिधर झुका प्रेम बरस पड़ा। ऑप्शन ए है मुड़ा, बी है गया, सी है रुका और डी है बहा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा रुका। वह जिधर रुका जीवन लहरा उठा, वह जिधर झुका प्रेम बरस पड़ा। चलिए आठ नंबर क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण है? ऑप्शन ए है सौंदर्य, बी है बेकारी, सी है वृक्ष, डी है फुफेरा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों आठवां का? इसका सही आंसर हो जाएगा फुफेरा। फुफेरा एक विशेषण शब्द है जो विशेषता बतलाता है, शब्द की विशेषता जो बतलाता है वह विशेषण कहलाता है। चलिए नाइन नंबर क्वेश्चन है, नौ नंबर, किस वाक्य में अच्छा, यहाँ पर देखिएगा दोस्तों ये रेड कलर है, अच्छा शब्द का प्रयोग विशेषण के रूप में हुआ है। तुमने अच्छा किया जो आ गए, पहला ऑप्शन था। दूसरा ऑप्शन है वह स्थान बहुत अच्छा है। तीसरा है अच्छा तुम घर जाओ, और चौथा है अच्छा है वह अभी आ जाए। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा वह स्थान बहुत अच्छा है। इस वाक्य में अच्छा शब्द का विशेषण के रूप में प्रयोग किया गया है, यानी ये पूरे वाक्य की विशेषता बतला रहा है, इस स्थान की विशेषता बतला रहा है कि वह स्थान क्या है, बहुत अच्छा है। ठीक है दोस्तों, चलिए दस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, इनमें से एक क्रिया विशेषण है। ऑप्शन ए है वह धीरे से बोलता है, बी है वह काला कुत्ता है, सी है रमेश तेज धावक है और डी है सत्यवाणी सुंदर होती है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा वह काला कुत्ता है। वह काला कुत्ता है यानी विशेषता बतला रहा है, क्रिया का जो है विशेषण बतलाने वाला क्रिया विशेषण कहलाता है। तो यह क्रिया की विशेषता बतला रहा है कि वह काला है कुत्ता। ठीक है दोस्तों, चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। ग्यारह नंबर है दोस्तों, निम्नांकित में से विशेषण कौन है? ऑप्शन ए है सुलेख, बी है आकर्षण, सी है भव्य, डी है पौरुष। तो ग्यारह नंबर का क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? आकर्षण। आकर्षण एक विशेषण शब्द है। ठीक है दोस्तों, आकर्षण एक विशेषण शब्द है। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। बारह नंबर है, वस्तुओं के नाम बताने वाले शब्द को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए संज्ञा, बी सर्वनाम, सी विशेषण और डी है अव्यय। यानी वस्तुओं का नाम बताने वाले शब्द को क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है सर्वनाम। इसका, इसको क्या कहता है? सर्वनाम। जो संज्ञा की विशेषता बतलाता है सर्वनाम कहलाता है। चलिए तेरह नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा भाववाचक संज्ञा नहीं है? ऑप्शन ए है लंबाई, बी बहन, सी दया, डी शत्रुता। इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? तेरह का आंसर हो जाएगा बी, यानी बहन। बहन जो है भाववाचक संज्ञा नहीं है। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा नहीं है? ऑप्शन ए है मिठाई, बी है चतुराई, सी है लड़ाई और डी ऑप्शन इसमें छूट गया है दोस्तों। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा मिठाई। क्या हो जाएगा? मिठाई इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा है? ऑप्शन ए है गाय, बी पहाड़, सी यमुना, डी आम। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा गाय। गाय जो है व्यक्तिवाचक संज्ञा शब्द है। ठीक है, चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन देखिएगा, हिंदी में लिंग कितने प्रकार के होते हैं? तो हिंदी में लिंग दो प्रकार के होते हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। ठीक है दोस्तों, हिंदी में लिंग दो प्रकार के होते हैं। इसमें ऑप्शन था तीन चार, इनमें से कोई नहीं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दो। ठीक है दोस्तों, चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन देखिएगा, हिंदी में शब्दों का लिंग निर्धारण किसके आधार पर होता है? ऑप्शन ए प्रत्यय, बी सर्वनाम, सी संज्ञा, डी क्रिया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? संज्ञा के आधार पर हिंदी में लिंग निर्धारण किया जाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए अट्ठारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, सुंदर शब्द का स्त्रीलिंग क्या है? ऑप्शन ए है सौंदर्य, बी सौंदर्यता, सी सुंदरी और डी सौंदर्यीकरण। ठीक है दोस्तों, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, सुंदरी जो है सुंदर शब्द का स्त्रीलिंग शब्द है। ठीक है दोस्तों, चलिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों है? ऑप्शन ए है हार, बी है धार, सी है तार, डी है वार। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों हार। हार इसका जो है स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों शब्द दोनों में आता है ये हार। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बीस नंबर देखिएगा, हिंदी में वचन कितने प्रकार के होते हैं? तो हिंदी में वचन कितने प्रकार के होते हैं? ऑप्शन ए है दो, बी चार, सी तीन और डी इनमें से कोई नहीं। तो हिंदी में वचन कितने प्रकार के होते हैं दोस्तों? हिंदी में वचन दो प्रकार के होते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, रीति, रीति का बहुवचन बताइए। ऑप्शन ए है रीतिये, बी है रीतिये, सी है रीतिया, डी है रीतियां। ठीक है दोस्तों, देखिएगा इसमें बहुत मामूली फर्क होता है, इसको ध्यान से पढ़कर और ध्यान से मारिएगा ऐसे क्वेश्चन को। ठीक है दोस्तों, तो चलिए इक्कीस नंबर जो है इसका आंसर हो जाएगा रीतियां। रीतियां जो है इसका बहुवचन है। चलिए बाईस नंबर क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, गौ का बहुवचन बताइए। गौ है, गौ, गौए, गौए। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? बाईस का, बाईस का हो जाएगा गौएँ, गौएँ, यानी सी ऑप्शन इसका सही है। ठीक है दोस्तों, चलिए तेईस नंबर क्वेश्चन देखिएगा। तेईस नंबर है दोस्तों, नीति शब्द का बहुवचन बताइए। ऑप्शन ए है नीतियों, बी है नीतियां, सी नीतियानी, डी नीतिगत। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों नीतियां। नीतियां जो है नीति शब्द का बहुवचन है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे देखिएगा चौबीस नंबर क्वेश्चन, हर स्व स्वर की पहचान करें। हर स्व, ऑप्शन ए है उ, बी है आ, सी है ए और डी है उ। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा उ। उ जो है हर स्व स्वर है। ठीक है दोस्तों, चलिए चौबीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा। चौबीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, चौबीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा। चलिए दोस्तों देखिए ये जो चौबीस है ये जो है टाइपिंग मिस्टेक दो बार चौबीस हो गया है। तो हिंदी में कितने स्वर हैं? ऑप्शन ए है ग्यारह, बी है नौ, सी है दस और डी है आठ। तो इसका आंसर हो जाएगा ग्यारह। हिंदी में कुल ग्यारह स्वर हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए पच्चीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। कौन से दीर्घ स्वर हिंदी में नहीं है? ऑप्शन ए री, ये री जो है ई वाला री है दोस्तों, इस तरह वाला, ठीक है, यहाँ पर टाइपिंग नहीं हो पा रहा था इसलिए। तो ये री, सु, ए और ये भी, ये भी री जो है वही वाला री है, सु और री दोनों। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? कौन से दीर्घ स्वर हिंदी में नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सु। सु जो है दीर्घ स्वर नहीं है ये, ठीक है। चलिए छब्बीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, वर्णमाला में कुल वर्णों की संख्या कितनी है? Option A forty four, forty five, forty six, forty eight. तो इसका आंसर हो जाएगा फोर्टी एट। वर्णमाला में कुल वर्णों की संख्या फोर्टी एट है, ठीक है दोस्तों। इसके बाद सत्ताईस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा रूढ़ शब्द है? Option A Dayasagar, B Pankaj, C विद्यालय, डी जल। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा जल। जल जो है रूढ़ शब्द है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, प्रयोग के अनुसार शब्द के कितने भेद होते हैं? ऑप्शन ए है चार, बी आठ, सी तीन, डी चार। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? अट्ठाईस का आंसर हो जाएगा चार। प्रयोग के अनुसार शब्द के चार भेद हैं। उनतीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, उनतीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा। उनतीस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, व्याकरण में, व्याकरण में पद शब्द की परिभाषा चयनित कीजिए, ठीक है दोस्तों। तो जो है व्याकरण में पद शब्द की परिभाषा जो है अक्षरों का समूह, समाज का हिस्सा, ध्वनियों का समूह। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? अक्षरों का समूह, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है तीस नंबर क्वेश्चन, स्वतंत्र सत्ता धारण करने वाले शब्द का लाते हैं, ठीक है दोस्तों। ऑप्शन ए है रूढ़, बी है यौगिक, सी है योग रूढ़ और डी है इनमें से कोई नहीं। यानी तीस नंबर क्वेश्चन है, स्वतंत्र सत्ता धारण करने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? इसका आंसर हो जाएगा रूढ़ शब्द कहलाते हैं। यानी स्वतंत्र सत्ता जो धारण करते हैं वो रूढ़ शब्द कहलाते हैं, ठीक है। चलिए इकतीस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, दो शब्दों या वाक्यों को जोड़ने वाले शब्द कौन से शब्द होते हैं? ऑप्शन ए है समुच्चय बोधक, बी है सर्वनाम, सी है संबंध सूचक, डी है इनमें से कोई नहीं, ठीक है दोस्तों। इसका आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। वाक्यों को जोड़ने वाले या दो शब्दों या वाक्यों को जोड़ने वाले शब्द इसमें से कोई नहीं होता है, ठीक है दोस्तों। इसका जो है संधि होता है, दो शब्दों को जोड़ने वाले शब्द इस तरह कह सकते हैं, ठीक है दोस्तों। या समास होता है वाक्यों को जोड़ने वाला, तो इसमें कोई नहीं है, इसमें सर्वनाम दिया है, संबंध सूचक दिया है, समुच्चय बोधक दिया है। चलिए थर्टी वन के बाद थर्टी टू, अर्थ के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? विधानाधार, बिना, विधानार्थी, निषेधात्मक, प्रबोधक, आज्ञार्थक, उपयुक्त सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा बत्तीस का आ, बी, निषेधात्मक। ठीक है दोस्तों, निषेधात्मक इसका सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिएगा दोस्तों तैंतीस नंबर क्वेश्चन, तैंतीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा। तो तैंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो है आपका टाइपिंग मिस्टेक हुआ है, ठीक है, यहाँ पर क्वेश्चन ही टाइप नहीं किया गया है, ऑप्शन आ गया है। तो क्वेश्चन मैं बता देता हूँ दोस्तों, यहाँ पर क्वेश्चन था यह घोड़ा अच्छा है, वाक्य में, वाक्य में यह क्या है? तो यह जो है ऑप्शन ए है संज्ञा, बी है सर्वनाम, सी है विशेषण, डी है सर्वनामिक विशेषण। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों बी, सर्वनाम है। क्वेश्चन क्या था? यह घो, यह घोड़ा अच्छा है, इस वाक्य में यह क्या है? यह एक सर्वनाम है। ठीक है दोस्तों, चलिए चौंतीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा। नीचे दिए गए वाक्यों में कलांकित सर्वनाम का भेद बताइए। वाक्य है मैं कुछ पुस्तकें लाया हूँ, इन्हें तुम रख लो। ऑप्शन ए है पुरुषवाचक, बी है निश्चयवाचक, सी है निजवाचक, डी है संबंधवाचक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? चौंतीस का आंसर हो जाएगा निश्चयवाचक। जो ये कलांकित है इन्हें तुम रख लो, ये निश्चयवाचक शब्द है। ठीक है दोस्तों, चलिए पैंतीस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, कल वह विद्यालय जाएगा, इस वाक्य में सर्वनाम बताना है आपको। ऑप्शन ए है कल, बी है वह, सी है विद्यालय, डी है जाएगा। इसमें से कौन सर्वनाम है दोस्तों? तो इसका सर्वनाम है विद्यालय। विद्यालय क्या है? सर्वनाम है। कल वह विद्यालय जाएगा, विद्यालय सर्वनाम है। छत्तीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, तू, तू, तुम, आप आदि हिंदी में कौन से पुरुषवाचक सर्वनाम हैं? ऑप्शन ए है उत्तम पुरुष, बी है अन्य पुरुष, सी है मध्यम पुरुष और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों छत्तीस का मध्यम पुरुष। तू, तुम, आप आदि हिंदी में मध्यम पुरुष होते हैं। चलिए सैंतीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, निम्नलिखित में से शब्दों में से कौन सा शब्द पुरुषवाचक सर्वनाम के अंतर्गत रखा जा सकता है? ऑप्शन ए है राम, बी है यह, सी है हम, डी है कोई। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों सैंतीस का? इसका आंसर हो जाएगा यह। यह जो है पुरुषवाचक सर्वनाम के अंतर्गत रखा जा सकता है। चलिए अड़तीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, पहले ही रेड कलर में दिया हुआ है, अतिथि के लिए चाय लाओ। इस वाक्य में अतिथि के लिए में कौन सा कारक है? ऑप्शन ए है कर्म कारक, बी है संप्रदान कारक, डी है कर, सी है करण कारक और डी है अपादान कारक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? संप्रदान कारक के लिए।
चलिए उनतालीस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, बच्चा पेन से लिखता है, इसका पद बताना है, कर्ता, करण, कर्म, संप्रदान। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? संप्रदान कारक। बच्चा पेन से लिखता है। मैं कुछ का कुछ लिख दिया हूँ, मैं किस संबंधी अशुद्धि है? यहाँ पर मैं किसके संबंधी अशुद्धि है? लिंग से, वचन से, विशेषण से, कारक से। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? लिंग का यहाँ पर अशुद्धि है, मैं कुछ का कुछ लिख दिया हूँ। ठीक है दोस्तों, चलिए इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, आपका पत्र मिला वाक्य में कौन सा कारक है? संबंध कारक, अपादान कारक, संप्रदान कारक, अधिकरण कारक। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों संप्रदान कारक, आपका पत्र मिला। चलिए बयालीस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, भिखारी को खाना दो, इसमें कारक आपको बताना है, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, आपादान कारक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? कर्म कारक। भिखारी को खाना दो में कर्म कारक है। चलिए तिरालीस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, संधि के कुल कितने भेद हैं? ऑप्शन ए है तीन, बी है दो, सी है चार और डी है पाँच। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों तीन, संधि के कुल तीन भेद हैं हिंदी के अनुसार दोस्तों। चलिए तिरालीस के बाद चौवालीस नंबर क्वेश्चन, चौवालीस है दोस्तों, मतैक्य कौन सा संधि है? ऑप्शन ए वृद्धि संधि, बी दीर्घ संधि, डी है सी है गुण संधि और डी है अयादि संधि। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों अयादि संधि, मतैक्य में अयादि संधि है। ठीक है दोस्तों, पैंतालीस नंबर क्वेश्चन, पावक कौन सा संधि है? तो पावक गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि, अयादि संधि। इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? वृद्धि संधि। पावक जो है एक वृद्धि संधि है। चलिए 46 नंबर देखिएगा दोस्तों, दिगंबर कौन सा संधि है? ऑप्शन ए है स्वर संधि, बी है व्यंजन संधि, सी है विसर्ग संधि और डी है उपयुक्त सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा विसर्ग संधि, दिगंबर, दिक धन अंबर। ठीक है दोस्तों, चलिए तो ये छियालीस क्वेश्चन था, अब सैंतालीस क्वेश्चन देखते हैं। अब जो है आपका जनरल का क्वेश्चन आ गया। ठीक है दोस्तों, तो अड़तालीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, जिम कार्बेट नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है आंध्र प्रदेश, बी असम, सी उत्तर प्रदेश और डी है कर्नाटक। ठीक है दोस्तों, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? उत्तर प्रदेश। अड़तालीस का सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? उत्तर प्रदेश। चलिए उनचास नंबर क्वेश्चन देखिएगा, उनचास नंबर क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, गंगा पर बनी परियोजना है। ऑप्शन ए है फरक्का, बी हीराकुंड, सी नाग भाखड़ा नांगल बांध और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। ठीक है दोस्तों, इनमें से कोई नहीं।
पचास नंबर देखिएगा दोस्तों, पचास नंबर क्वेश्चन है, कौन सा द्वीप पूर्णतः, यहाँ पर पूर्णतः है दोस्तों, पूर्णतः प्रवाल द्वीप है? ऑप्शन ए है अंडमान, बी लक्षद्वीप, सी है एलिफेंटा और डी है निकोबार। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? पचास का, पचास का आंसर हो जाएगा निकोबार, पूर्णतः प्रवाल द्वीप है। इक्यावन नंबर देखिएगा दोस्तों, कांग्रेस पतन के लिए लड़खड़ा रही है। मेरी सबसे बड़ी अभिलाषा है कि जब तक मैं भारत में हूँ कांग्रेस की शांतिपूर्ण समाप्ति में सहयोग करना है। यह किसने कहा था? ऑप्शन ए है जॉर्ज हैमिल्टन, बी है लॉर्ड कर्जन, सी है लॉर्ड डफरिन और डी है लॉर्ड मिंटो। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? Lord Curzon. Lord Curzon Curzon कहता था कि कांग्रेस पतन की ओर लड़खड़ा रही है और मैं इसे सहयोग करना चाहता हूं ताकि पूरी तरह लड़खड़ा जाए। ठीक है दोस्तों, चलिए बावन नंबर क्वेश्चन देखिएगा, इक्यावन के बाद बावन नंबर देखिएगा दोस्तों, अंग्रेजी शासन के दौरान भारत के आर्थिक दोहन के विचार का प्रतिपादन किसने किया था? ऑप्शन ए है दादा भाई नौरोजी, बी है एम एन राय, सी है जयप्रकाश नारायण और डी है राम मनोहर लोहिया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा दादा भाई नौरोजी। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? ऑप्शन ए है चिल्का झील उड़ीसा में, बी है सांभर झील राजस्थान, डी है लोनार झील मध्य प्रदेश और डी है कोलेरू झील आंध्र प्रदेश। इसमें कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? लोनार झील। लोनार झील आप लोग जानते हैं दोस्तों, ये महाराष्ट्र में है। ठीक है दोस्तों, ये आ, उल्का पिंड के गिरने से ये झील बना था और ये महाराष्ट्र में है। ठीक है, चलिए चौवन नंबर क्वेश्चन देखिए, भारतीय संसद में स्थगन प्रस्ताव लाने का उद्देश्य है। ऑप्शन ए सार्वजनिक महत्व के निश्चित आवश्यक मुद्दे पर बहस करने के लिए, बी है विपक्षी सदस्यों के मंत्रियों से सूचना प्राप्त करने हेतु, सी है किसी अनुदान की मांग में एक निश्चित मात्रा में कटौती करने हेतु और डी है कुछ सदस्यों के हिंसक अथवा अनुचित व्यवहार पर रोक लगाने के लिए कार्यवाही करने, कार्यवाही को स्थगित करने हेतु। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा सार्वजनिक महत्व के निश्चित आवश्यक मुद्दे पर बहस करने हेतु। चलिए पचपन नंबर क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित देशों में से कौन सा एक यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक है? ऑप्शन ए है संयुक्त राज्य America, B Canada, C Germany, D Zambia. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा कनाडा। कनाडा यूरेनियम का एक प्रमुख उत्पादक देश है। चलिए छप्पन नंबर क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, किसी वस्तु के कीमत में वृद्धि से क्या अभिप्रेरित है? केवल मुद्रा के मूल्य में वृद्धि और मुद्रा के मूल्य में गिरावट, केवल मुद्रा के मूल्य में वृद्धि मुद्रा के मूल्य में गिरावट और वस्तु के मूल्य में वृद्धि। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा किसी वस्तु के कीमत में वृद्धि से अभिप्रेरित है कि मुद्रा के मूल्य में गिरावट आएगी और वस्तु के मूल्य में वृद्धि आएगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है संतावन नंबर। संतावन है पोंगल। पोंगल किस राज्य का पर्व है? ऑप्शन ए है Kerala, B Assam, C Bihar, D Punjab. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा पोंगल जो है केरल का त्योहार है। ठीक है दोस्तों, बिहू असम का। चलिए अंठावन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक बंदरगाह कच्छ की खाड़ी में स्थित है? ऑप्शन ए है कोचिन, बी है हल्दिया, सी है कांडला, डी है तूतीकोरिन। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा कांडला। कांडला जो है कच्छ की खाड़ी में स्थित है। चलिए उनसठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। कर्क रेखा और मकर रेखा तीनों निम्न में से किस महाद्वीप से होकर गुजरती है? ऑप्शन ए है अफ्रीका, बी है एशिया, सी है उत्तरी अमेरिका, डी है दक्षिणी अमेरिका। इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों अफ्रीका। अफ्रीका से जो है भूमध्य रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा तीनों एक साथ गुजरती है। ठीक है दोस्तों, चलिए साठ नंबर क्वेश्चन देखिएगा। संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए है चौबीस अक्टूबर, बी है बाईस अक्टूबर, सी है इक्कीस अक्टूबर और डी है बाईस नवंबर। तो इसका आंसर हो जाएगा चौबीस अक्टूबर। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है इकसठ नंबर दोस्तों, निम्नलिखित में से किसने असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी कपड़ों को जलाया जाना एक निष्ठुर बर्बादी बताया था? ऑप्शन ए है रविन्द्रनाथ टैगोर, बी है मोहम्मद अली, सी है लॉर्ड रीडिंग और डी है मोतीलाल नेहरू। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? रविन्द्रनाथ टैगोर ने जो है बताया था विदेशी कपड़ों को जलाया जलाया जाना एक निष्ठुर बर्बादी है। चलिए बासठ नंबर क्वेश्चन है दोस्तों। बासठ नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी चाय बागानों के लिए उपयुक्त है? ऑप्शन ए है अम्लीय, बी क्षारीय, सी जलोढ़, डी रेगुड़। इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा अम्लीय मिट्टी चाय बागानों के लिए उपयुक्त होती है। चलिए तिरसठ नंबर क्वेश्चन है, तिरसठ नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है कोलकाता, बी पुणे, सी पटियाला और डी ग्वालियर। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा पटियाला। नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान पटियाला में स्थित है। चलिए चौसठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए उन्नीस अप्रैल, बी बीस अप्रैल, सी इक्कीस अप्रैल और डी बाईस अप्रैल। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा बाईस अप्रैल।
अगला क्वेश्चन है, उपनिषद पुस्तकें हैं। ऑप्शन ए है धर्म पर, बी है योग पर, सी है विधि पर और डी है दर्शन पर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ये जो है उपनिषद जितनी भी पुस्तकें हैं सभी दर्शन पर स्थित हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए छाछठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। मोहम्मद बिन तुगलक अपनी राजधानी दिल्ली से कहाँ ले गया था? ऑप्शन ए है Daulatabad, B Kalinjar, C Kannauj, D Lahore. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा दौलताबाद। इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? दौलताबाद। दिल्ली से दौलताबाद ले गया था। सड़सठ नंबर क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, पृथ्वी के निम्नलिखित स्थानों में से कहां पर दिन और रात सदैव बराबर होते हैं? ऑप्शन ए है मुख्य यौमोत्तर, बी है ध्रुव, सी है विषुवत रेखा और डी है कहीं नहीं। ठीक है दोस्तों, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा विषुवत रेखा पर दिन रात सदैव बराबर होता है। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आज जो है कुल सड़सठ क्वेश्चन लेकर आए थे आप लोगों के लिए। आगे भी इसी तरह के वीडियोज आते रहेंगे। वीडियो को पूरा देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके अधिक लोगों तक पहुंचाने की कोशिश कीजिए। ठीक है दोस्तों, सिलेक्ट होइए, जमकर मेहनत कीजिए और आगे भी इसी तरह आपके लिए वीडियो आती रहेगी। चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। Thank you.